Hello everyone, welcome to my YouTube channel. मेरा नाम paridhi jain है और मैं एक पब्लिक सेक्टर बैंक में स्केल वन ऑफिसर पोस्टेड हूँ। इस वीडियो में मैं आप सभी के साथ लेकर आई हूँ मेरा RBI assistant mains 2020 का स्कोर कार्ड। ये स्कोर कार्ड आप सभी एस्पायरेंट्स के लिए जो मेंस के लिए एलिजिबल है, जिनका प्रीलिम्स क्लियर हो गया, उनके लिए काफ़ी हेल्पफुल होगा, क्योंकि इसमें मैंने जो मिस्टेक्स की है मैं चाहती हूँ कि वो मिस्टेक और कोई रिपीट ना करे। तो मैं आप सभी को इससे इसको शेयर करने के पहले एक अपनी स्टोरी बताना चाहूँगी RBI assistant की, कि RBI assistant हर स्टेट का exam निकलता है, जिसके लिए जो एलपीटी होता है वो स्टेट की लोकल लैंग्वेज में होता है। तो इसके पहले मैंने भोपाल से, मैं मध्य प्रदेश से बिलोंग करती हूँ, तो मैंने भोपाल का जो नोटिफिकेशन आता है उसमें काफ़ी कम वैकेंसीज होती है, तो मैंने सबसे पहले ये वहीं से फिल किया था। तो मेरा प्रीलिम्स भी बहुत ही मार्जिन से रह गया था और वो क्लियर नहीं हो पाया था। उसके बाद फिर मैंने सोचा कि मैं एक ट्राई करती हूँ और मैं इस exam को महाराष्ट्र से भरती हूँ, क्योंकि वहाँ की वैकेंसीज काफ़ी ज़्यादा आती है। वहाँ के लिए एलपीटी में मराठी कंपलसरी होती है, तो उसके लिए मैंने मराठी सीखना स्टार्ट कर दी थी जैसे ही नोटिफिकेशन आया था। और मैंने सोचा था कि इस बार मैं इस exam को मुंबई से भरूंगी और वहाँ से शायद मेरा exam क्लियर हो पाए। तो जब मैंने प्रीलिम्स दिया तभी से मैंने मराठी स्टार्ट कर दी थी और साथ साथ में मैं अपनी ये पढ़ाई भी करती थी। तो प्रीलिम्स का exam मेरा क्लियर हो गया और मैं काफ़ी खुश हो गई थी कि अब मैं शायद इस exam को क्लियर कर पाऊँगी। जब मेंस का exam था तो मेंस की प्रिपरेशन भी मैंने बहुत अच्छे से की थी और जितना हो सकता था मैंने कोशिश की थी, क्योंकि मैं ऑलरेडी जॉब करती हूँ तो जॉब के साथ साथ मैंने इसकी प्रिपरेशन की। और जब मैंने मेंस exam मैं देने गई थी तो उसके एक दिन पहले मेरा एक फ्रेंड है जो RBI assistant में वर्क करता है, तो RBI में एज अ असिस्टेंट वर्क करता है, तो उसने मुझे ये बताया था कि उसके टाइम पे जब उसने exam दिया था तो इसमें जो मिनिमम कट ऑफ मार्क्स थे मेंस में वो 40 मार्क्स का पेपर होता है, तो उसमें फोर्टीन, वन फोर, चौदह मार्क्स आपको मिनिमम लाने होते हैं। लेकिन ऐसा कहीं नोटिफिकेशन में नहीं लिखा था, तो मैंने उसकी बात को लाइटली लिया था, मैंने इसको इतना सीरियसली नहीं लिया था। मुझे लगा था जैसे IBPS का exam होता है, SBI का होता है, एक sectional cut off after exam decide किया जाता है उसके डिफ़िकल्टी लेवल से। लेकिन RBI assistant में ऐसा शायद नहीं हुआ, क्योंकि जब मैंने मेंस का exam दिया तो मेरा मेंस का exam ठीक हुआ था। मुझे लगा था उसमें जो जीए आया था वो काफ़ी डिफ़िकल्ट आया था, मैंने बहुत प्रिपरेशन की थी लेकिन मेरा जीए अच्छा नहीं हुआ था और क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड मेरा स्टार्टिंग से थोड़ा वीक है, तो उसमें मैंने इतना अच्छे से परफॉर्म नहीं कर पाई थी। लेकिन मुझे लगा कि ये दोनों सेक्शन थोड़े डिफ़िकल्ट आए हैं तो इसका कट ऑफ भी कम जाएगा। जब मेंस का रिज़ल्ट आया तो मेंस में मेरा सिलेक्शन नहीं हुआ। अब मेंस का सिर्फ रिज़ल्ट आया था तो जो मेरा स्कोर कार्ड था उसमें इंग्लिश में मेरे मार्क्स थे 37.50 आउट ऑफ 40, न्यूमेरिकल एबिलिटी में मेरे मार्क्स थे 13.75। ये बहुत ही कम थे क्योंकि ये मेरा थोड़ा सा बिगड़ भी गया था और ये मेरा वीक भी है। अब बात करते हैं रीजनिंग की, तो इसमें मेरे मार्क्स थे 25.75, जनरल अवेयरनेस ओनली 11.75, क्योंकि ये डिफ़िकल्ट आया था बहुत ज़्यादा। मतलब मैंने जो प्रिपरेशन की थी और जो हम IBPS और SBI के लिए करते हैं ये उससे बिल्कुल डिफरेंट आया था। और हम बात करें कंप्यूटर नॉलेज की, तो उसमें मेरे मार्क्स थे 34। तो जो मेरा टोटल स्कोर था वो था 122.75। तो ये स्कोर जो टोटल था ये तो मेरा काफ़ी अच्छा था, क्योंकि इससे पहले जब मैंने प्रीवियस ईयर के मुंबई के कट ऑफ देखे थे तो वो काफ़ी कम थे। फिर मुझे लग रहा था कि हो सकता है मेरा सेक्शनल क्लियर ना हुआ हो, इसीलिए मेरा exam नहीं क्लियर हो पाया हो। तो जब फाइनली इसका state wise cut off declare हुआ था मेन का, मेंस का, तो उसका महाराष्ट्र का कट ऑफ था ओनली 87.50 और मेरे टोटल मार्क्स थे 122.75, जो कट ऑफ से काफ़ी ज़्यादा थे। तो उसके बाद मुझे लगा कि मेरा जो फ्रेंड था जिसने कहा था कि 14 मार्क्स मिनिमम लाने होते हैं एवरी सब्जेक्ट में, इसमें मेरे दो सब्जेक्ट्स न्यूमेरिकल एबिलिटी में तो मैंने एकदम बाउंड्री 13.75 मार्क्स थे मेरे, और वहीं जनरल अवेयरनेस में 11.75 मार्क्स थे। तो आई थिंक RBI mains में यही पैटर्न होता है कि आपको 14 मार्क्स मिनिमम 40 में से लाने होते हैं, चाहे पेपर का डिफ़िकल्टी लेवल ज़्यादा हो या कम हो, क्योंकि RBI अपना सेक्शनल कट ऑफ डिक्लेयर नहीं करता है, उस टाइम डिक्लेयर नहीं किया था, तो इसीलिए ये कभी मुझे पता नहीं चल पाया कि क्या सेक्शनल कट ऑफ गया होगा RBI का। लेकिन ये मैं आपको अपना एक्सपीरियंस शेयर कर रही हूँ। अगर आप exam में अपीयर होने जा रहे हैं तो आप एटलीस्ट ये ध्यान में रखिए कि आपको 14 मार्क्स मिनिमम लाने हैं और आप उसी तरीके से अपना पेपर दीजिए, तो आपका exam ज़रूर क्लियर हो जाएगा। आई होप आपको मेरे इस वीडियो से हेल्प मिले और thank you so much for watching my video and don't forget to like, share and subscribe my YouTube channel.